हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अनुराधा और आप सभी का आपके अपने YouTube channel target with Anuradha पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए 11th क्लास की जो ज्योग्राफी की पाठ्यपुस्तक है, भूगोल की पाठ्यपुस्तक है, भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इसके फर्स्ट चैप्टर भूगोल एक विषय के रूप में ये लेकर के आई हूँ। चलिए शुरू करते हैं। और आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। भूगोल एक विषय के रूप में आपने माध्यमिक स्तर पर भूगोल का अध्ययन सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के एक घटक के रूप में किया है। आप विश्व एवं इसके विभिन्न भागों के भौगोलिक तथ्यों से परिचित हैं। अब आप भूगोल का अध्ययन एक स्वतंत्र विषय के रूप में करेंगे तथा पृथ्वी की भौतिक वातावरण, मानवीय क्रियाओं एवं उनके अंतर प्रक्रियात्मक संबंध के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। यहाँ आप एक प्रासंगिक प्रश्न पूछ सकते हैं कि हमें भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए। हम धरातल पर रहते हैं, हमारा जीवन हमारे परिस्थान से अनेक रूपों से प्रभावित होता है। हम निर्वाह के लिए अपने आसपास के संसाधनों पर निर्भर करते हैं। आदिम समाज अपने भरण पोषण के लिए प्राकृतिक निर्वाह संसाधनों जैसे पशुओं एवं खाद्य पदार्थों पर आश्रित था। समय बीतने के साथ हमने तकनीकों का विकास किया तथा प्राकृतिक संसाधनों यथा भूमि, मृदा, जल का उपयोग करते हुए अपना आहार उत्पादन प्रारंभ किया। हमने अपने भोजन की आदतों एवं वस्त्र को मौसमी दशाओं के अनुरूप समायोजित किया। ध्यातव्य है कि प्राकृतिक संसाधन आधार, तकनीकी विकास, भौतिक वातावरण के साथ अनुकूल एवं उसका परिष्करण, सामाजिक संगठन तथा सांस्कृतिक विकास में विभिन्नता पाई जाती है। भूगोल के एक छात्र के रूप में आपको धरातल पर विभिन्नता वाले सभी सत्यों के विषय में जानने के लिए उत्सुक होना चाहिए। आप विविध प्रकार की भूमि एवं लोगों से परिचित हैं, फिर भी समय के साथ होने वाले परिवर्तनों को समझने में रुचि रखते होंगे। भूगोल आपको विविधता समझने तथा समय एवं स्थान के संदर्भ में ऐसी विभिन्नताओं को उत्पन्न करने वाले कारणों की खोज करने की क्षमता प्रदान करता है। इससे आप में मानचित्र में परिवर्तित गोलक ग्लोब को समझने तथा धरातल के दृश्य ज्ञान की कुशलता विकसित होती है। आधुनिक वैज्ञानिक तकनीक यथा भौगोलिक सूचना तंत्र जीआईएस, संगणक मानचित्र कला, कंप्यूटर कार्टोग्राफी के रूप में प्राप्त ज्ञान एवं कुशलता आपको राष्ट्र स्तरीय विकास में योगदान करने की योग्यता से लैस करती है। अब आप अगला प्रश्न पूछना चाहेंगे कि भूगोल क्या है। आप जानते हैं कि पृथ्वी हमारा आवास है। यह पृथ्वी पर रहने वाले अन्य छोटे बड़े प्राणियों का भी आवास है। पृथ्वी की सतह एक रूप नहीं है, इसके भौतिक स्वरूप में भिन्नता होती है। यहाँ पर्वत, पहाड़ियाँ, घाटियाँ, मैदान, पठार, समुद्र, झील, रेगिस्तान, वन एवं उजाड़ क्षेत्र मिलते हैं। यहाँ सामाजिक एवं सांस्कृतिक तत्वों में भी भिन्नता पाई जाती है, जो सांस्कृतिक विकास की पूर्ण अवधि में मानव द्वारा सृजित ग्रामों, नगरों, सड़कों, रेलों, पत्तनों, बाजारों एवं मानव जनित अन्य कई तत्वों के रूप में विद्यमान है। उक्त भिन्नता में भौतिक पर्यावरण एवं सांस्कृतिक लक्षणों के मध्य संबंधों को समझने का संकेत निहित होता है। भौतिक पर्यावरण एक मंच प्रस्तुत करता है, जिस पर मानव समाजों ने अपने सृजनात्मक क्रियाकलापों का ड्रामा अपनी तकनीकी विकास से प्राप्त उपकरणों द्वारा मंचित किया। अब आप पहले पूछे गए प्रश्न, भूगोल क्या है, का उत्तर देने में सक्षम प्रयास कर सकते हैं। अत्यंत सरल शब्दों में यह कहा जा सकता है कि भूगोल पृथ्वी का वर्णन है। सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग इरेटास्थेनीस, एक ग्रीक विद्वान थे ये, उन्होंने किया था। यह शब्द ग्रीक भाषा के दो मूल जियो, जिसका अर्थ होता है पृथ्वी, एवं ग्राफोस मतलब कि वर्णन, से प्राप्त किया गया है। दोनों को एक साथ रखने पर इसका अर्थ बनता है पृथ्वी का वर्णन। पृथ्वी को सर्वदा मानव के आवास के रूप में देखा गया है और इस दृष्टि से विद्वान भूगोल को मानव के निवास के रूप में पृथ्वी का वर्णन परिभाषित करते हैं। आप इस तथ्य से परिचित ही हैं कि यथार्थता बहुआयामी होती है और पृथ्वी भी बहुआयामी है। इसीलिए अनेक प्राकृतिक विज्ञान जैसे भौमिकी, मृदा विज्ञान, समुद्र विज्ञान, वनस्पति शास्त्र, जीवन विज्ञान, मौसम विज्ञान तथा अन्य सहविज्ञान, सामाजिक विज्ञान के अनेक सहयोगी विषय जैसे अर्थशास्त्र, इतिहास, समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, नृविज्ञान इत्यादि धरातल की वास्तविकता के विभिन्न पक्षों का अध्ययन करते हैं। भूगोल अन्य विज्ञानों से विषय वस्तु एवं विधि तंत्र से भिन्न है, परंतु साथ ही अन्य विषयों से इसका निकट का संबंध है। भूगोल सभी प्राकृतिक एवं सामाजिक विषयों को सूचना धार प्राप्त कर उसका संश्लेषण करता है। हमें पृथ्वी पर भौतिक तथा सांस्कृतिक वातावरण में भिन्नता दिखाई पड़ती है। अनेक तत्वों में समानता तथा कई में असमानता पाई जाती है। अतएव भूगोल को क्षेत्रीय भिन्नता का अध्ययन मानना तार्किक लगता है। इस प्रकार भूगोल को उन सभी तथ्यों का अध्ययन करना होता है जो क्षेत्रीय संदर्भ में भिन्न होते हैं। भूगोलवेत्ता मात्र धरातल पर तथ्यों से विभिन्नता का अध्ययन नहीं करते, अपितु उन कारकों का भी अध्ययन करते हैं जो इन विभिन्नताओं के कारण होते हैं। उदाहरणार्थ, फसल का स्वरूप एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में भिन्न होता है, किंतु यह भिन्नता एक तथ्य के रूप में मिट्टी, जलवायु, बाजार में मांग, किसानों की व्यय क्षमता, तकनीकी निवेश की उपलब्धता आदि के आदि में भिन्नता से संबंधित होती है। इस प्रकार भूगोल की दिलचस्पी किन्हीं दो तत्वों या एक से अधिक तत्वों के मध्य कार्य कारण संबंध को ज्ञात करने में है। एक भूगोलवेत्ता तथ्यों की व्याख्या कार्य कारण संबंधों से ढांचे में ही करता है, क्योंकि यह केवल व्याख्या में ही सहायक नहीं होता, अपितु तथ्य के पूर्वानुमान एवं भविष्य के परिप्रेक्ष्य में देखने की क्षमता भी रखता है। भौतिक तथा मानवीय दोनों प्रकार के भौगोलिक तथ्य स्थैतिक नहीं अपितु गयात्मक होते हैं। वे सतत परिवर्तनशील पृथ्वी तथा अथक एवं निरंतर सक्रिय मानव के बीच आबद्ध प्रक्रियाओं के फलस्वरूप कालांतर में परिवर्तित होते रहते हैं। आदि मानव समाज अपने निकटतम पर्यावरण पर सीधे तौर पर निर्भर करता है। अब ऐसा नहीं है। भूगोल इस प्रकार प्रकृति तथा मानव के समग्र इकाई के रूप में अंतर प्रक्रिया के अध्ययन से संबंधित है। मानव प्रकृति का एक अंगभूत भाग है तथा वह प्रकृति पर अपनी छाप छोड़ता है। प्रकृति मानव जीवन के विभिन्न पक्षों को प्रभावित करती है। इसकी छाप उसके वस्त्र, आवास, व्यवसाय आदि पर देखी जा सकती है। मानव ने प्रकृति के साथ समझौता, अनुकूलन मतलब कि एडॉप्टेशन अथवा अपरिवर्तन मॉडिफिकेशन के माध्यम से किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि वर्तमान समाज आदिम समाज की अवस्था पार कर चुका है। उसने तकनीकी की खोज एवं प्रयोग द्वारा अपने अस्तित्व के लिए सन्निकट परिवेश मतलब कि प्राकृतिक वातावरण को अपरिवर्तित कर प्राकृतिक संसाधनों का समुचित उपयोग करते हुए अपने कार्य क्षेत्र के क्षितिज में परिवर्धन कर लिया है। तकनीकी के क्रमशः विकास के साथ मानव अपने ऊपर भौतिक पर्यावरण के द्वारा कसे हुए बंधन को ढीला करने में सक्षम हो गया है। तकनीकी ने श्रम को कठोरता, श्रम की कठोरता को कम कर श्रम दक्षता को बढ़ाया अथवा तथा अवकाश का प्रावधान करते हुए मानव को उच्चतर आवश्यकताओं को पूर्ण करने का अवसर दिया। उससे उत्पादन के पैमाने एवं श्रम की गतिशीलता में भी वृद्धि हुई। भौतिक वातावरण एवं मानव के अन्योन्य क्रिया को एक कवि द्वारा संक्षेप में मानव एवं ईश्वर के बीच निम्न वार्तालाप के माध्यम से व्यक्त किया गया है। आपने मिट्टी का सृजन किया, मैंने कप का निर्माण किया, आपने रात्रि का सृजन किया, मैंने दीमक, दीपक बनाया। आपने बंजर भूमि, पहाड़ी, भूभाग एवं मरुस्थलों का सृजन किया, मैंने फूलों की क्यारी तथा बाग बगीचे बनाए। प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करते हुए मानव अपने सृजनात्मक योगदान का दावा करता है। तकनीकी सहायता से मानव आवश्यकता की अवस्था से स्वतंत्रता की ओर अग्रसर हुआ। उसने सर्वत्र अपनी छाप छोड़ी तथा प्रकृति के सहयोग से नई संभावना का सृजन किया। इस प्रकार हमें मानवीकृत प्रकृति तथा प्रकृति प्रभावित मानव के दर्शन होते हैं। भूगोल इसी अंतर प्रक्रियात्मक संबंध का अध्ययन करता है। परिवहन एवं संचार के साधनों के जाल तथा पदानुक्रमिक केंद्रों के माध्यम से क्षेत्र समाकलित एवं संगठित हो गए। एक सामाजिक विज्ञान के रूप में भूगोल इसी क्षेत्रीय समाकलन एवं संगठन का अध्ययन करता है। एक वैज्ञानिक रूप विषय के रूप में भूगोल तीन वर्गीकृत प्रश्नों से संबंधित है। पहला, कुछ प्रश्न धरातल पर पाए जाने वाले प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक विशेषताओं के प्रतिरूप की पहचान से जुड़े होते हैं, जो क्या प्रश्न के उत्तर देते हैं। दूसरा है, कुछ प्रश्न पृथ्वी पर भौतिक सांस्कृतिक तत्वों के वितरण से संबंधित होते हैं, जो कहाँ प्रश्न से संबंध होते हैं। सब मिलाकर उक्त दोनों प्रश्नों में प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक तत्वों के वितरण एवं स्थिति को ध्यान में रखा गया है। इन प्रश्नों से कौन सा तत्व कहाँ स्थित है से संबंधित सूचीबद्ध सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। औपनिवेशिक काल से ही यह उपागम बहुत प्रचलित रहा है। इन दो प्रश्नों में तीसरे प्रश्न के जुड़ने तक भूगोल एक वैज्ञानिक विषय नहीं बन सका।
यह तृतीय प्रश्न व्याख्या अथवा तत्वों एवं तथ्यों के मध्य कार्य कारण संबंध से जुड़ा हुआ है। भूगोल का यह प्रश्न पक्ष क्यों प्रश्न से जुड़ा हुआ है। एक विषय के रूप में भूगोल का क्रोड क्षेत्र से संबंधित होता है तथा स्थानिक विशेषताओं एवं गुणों का विवेचन करता है। यह क्षेत्र में तथ्यों के वितरण, स्थिति एवं केंद्रीकरण के प्रतिरूप का अध्ययन करता है तथा इन प्रतिरूपों की व्याख्या करते हुए उनका स्पष्टीकरण देता है। यह मानव तथा उसके भौतिक वातावरण के मध्य क्रियात्मक अंतर प्रक्रिया से उपजे तथ्यों के बीच साहचर्य एवं अंतर संबंध का विश्लेषण करता है। भूगोल एक समाकलन इंटीग्रेशन विषय के रूप में यहाँ पे आप भूगोल के विभिन्न क्षेत्र देख सकते हैं। पादप भूगोल हो गया, वनस्पति भूगोल, प्राणी भूगोल, पारिस्थितिकी भूगोल, पर्यावरण भूगोल, मृदा भूगोल, समुद्र विज्ञान, जलवायु विज्ञान, भू आकृति विज्ञान, इसी तरीके से विभिन्न क्षेत्रों में इसके देख सकते हैं आप। आर्थिक सांख्यिकी, अर्थशास्त्र, जनसंख्या भूगोल, राजनैतिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, भौगोलिक चिंतन, सांस्कृतिक भूगोल, इसके विभिन्न क्षेत्र हो गए भूगोल के, ठीक है। भूगोल एक संश्लेषणात्मक या सिंथेसिस विषय है जो क्षेत्रीय संश्लेषण का प्रयास करता है तथा इतिहासकालिक संश्लेषण का प्रयास करता है। इसके उपागम की प्रकृति समग्रात्मक होलिस्टिक होती है। यह इस तथ्य को मानता है कि विश्व एक परस्पर निर्भर तंत्र है। आज वर्तमान विश्व से एक वैश्विक ग्राम का प्रतिबोधन होता है। परिवहन के बेहतर साधनों तथा बढ़ती हुई गम्यता के कारण दूरियाँ कम हो गई हैं। श्रव्य दृश्य माध्यमों एवं सूचना तकनीकी ने आंकड़ों को बहुत समृद्ध बना दिया है। तकनीकी ने प्राकृतिक तथ्यों तथा आर्थिक एवं सामाजिक प्राचल पैरामीटर के निरीक्षण एवं परीक्षण के बेहतर अवसर प्रदान किए हैं। भूगोल का एक संश्लेषणात्मक विषय के रूप में अनेक प्राकृतिक तथा सामाजिक विषयों में अंतरापृष्ठ इंटरफेस संबंध है। प्राकृतिक या सामाजिक सभी विज्ञानों का एक मूल उद्देश्य यथार्थता को ज्ञात करना। भूगोल यथार्थता से जुड़े तथ्यों के साहचर्य को बोधगम्य बनाता है। रेखाचित्र एक जो है भूगोल का अन्य विज्ञानों के साथ संबंध दर्शाता है। वस्तुतः विज्ञान से संबंधित सभी विषय भूगोल से जुड़े हैं, क्योंकि उनमें कई तत्व क्षेत्रीय संदर्भ में भिन्न भिन्न होते हैं। भूगोल स्थानिक संदर्भ में यथार्थता को समग्रता से समझने में सहायक होता है। अतः भूगोल न केवल एक स्थान से दूसरे स्थान में तथ्यों की भिन्नता पर ध्यान देता है, अपितु उन्हें समग्रता से समाकलित करता है। भूगोलवेत्ता को सभी संबंधित क्षेत्रों की व्यापक समझ रखने की आवश्यकता होती है, जिससे कि वह उन्हें तार्किक रूप से संश्लेषित कर सके। यह संश्लेषण कुछ उदाहरणों की सहायता से सरलतापूर्वक समझाया जा सकता है।
यथा भूगोल ऐतिहासिक घटनाओं को प्रभावित करता है। स्थानिक दूरी स्वयं विश्व के इतिहास की दिशा को परिवर्तित करने के लिए एक प्रभावशाली कारक है। क्षेत्रीय विस्तार लड़ाई के दौरान विशेषकर पिछली शताब्दियों में कई देशों के लिए सुरक्षा का साधन बना। परंपरागत युद्ध में बड़े आकार वाले देशों ने अधिक स्थान छोड़कर समय का लाभ प्राप्त किया। नए विश्व के देशों के चारों तरफ़ विस्तृत समुद्र द्वारा प्रदत्त रक्षा कवच उन्हें जिनकी मिट्टी पर युद्ध होने से बचाता रहा है। यदि हम विश्व की प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं का विवेचन करें तो उनमें से प्रत्येक की भौगोलिक व्याख्या की जा सकती है। भारत में हिमालय का एक महान अवरोध के रूप में देश की रक्षा करता रहा है, परंतु उसमें विद्यमान दर्रे मध्य एशिया के आक्रमणकर्ताओं एवं प्रव्रजकों को मार्ग की सुविधा देते रहे हैं। सामुद्रिक किनारे दक्षिणी पूर्व, दक्षिण पूर्व एशिया, यूरोप तथा अफ्रीका को सम, से संपर्क संपर्क को प्रोत्साहित करते रहे हैं। नौ संचालन मतलब कि नेविगेशन तकनीकी ने यूरोपीय देशों को भारत सहित कई एशियाई एवं अफ्रीकी राष्ट्रों पर औपनिवेशीकरण करने में सहायता की, क्योंकि उन्हें समुद्र के माध्यम से एक गम्यता मिली। भौगोलिक तत्वों द्वारा विश्व के विभिन्न भागों में इतिहास की धारा के अपरिवर्तन के अनेक उदाहरण मिलते हैं। प्रत्येक भौगोलिक तथ्य समय के साथ परिवर्तित होता रहता है और समय के परिप्रेक्ष्य में उसकी व्याख्या की जा सकती है। भू आकृति, जलवायु, वनस्पति, आर्थिक क्रियाएँ, व्यवसाय एवं सांस्कृतिक विकास ने एक निश्चित ऐतिहासिक पथ का अनुसरण किया है। अनेक भौगोलिक तत्व विभिन्न संस्थाओं द्वारा एक विशेष समय पर निर्णय लेने की प्रक्रिया के प्रतिफल होते हैं। उदाहरणार्थ, अस्थान से ब स्थान से डेढ़ हजार जो है किलोमीटर है, उसे विकल्प के रूप में यह भी कहा जा सकता है कि अस्थान ब स्थान से दो घंटा दूर है। यदि हवाई जहाज़ से यात्रा की जाए तो सत्रह घंटा दूर है। यदि तीव्र गामी रेल की यात्रा की जाए। इस कारण समय भौगोलिक अध्ययन के चतुर्थ आयाम के रूप में एक समाकलन भाग माना जाता है। कृपया तीन अन्य आयाम का उल्लेख कीजिए। रेखा चित्र विभिन्न प्राकृतिक एवं सामाजिक विज्ञानों के भूगोल का संबंध प्रचुर रूप से चित्रित करता है। यह संबंध दो खंडों में रचा जा सकता है। पहला है भौतिक भूगोल एक प्राकृतिक विज्ञान। भौतिक भूगोल की सभी शाखाएँ जैसा कि इस रेखा चित्र में दर्शाया गया है, प्राकृतिक विज्ञान की अंतरापृष्ठ है। परंपरागत भौतिक भूगोल भौमिकी, मौसम विज्ञान, जल विज्ञान, मृदा विज्ञान से संबंधित है। इस प्रकार भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान, सामुद्रिक विज्ञान, मृदा भूगोल एवं प्राकृतिक विज्ञान से निकट का संबंध है, क्योंकि ये अपनी सूचनाएँ इन्हीं विज्ञानों से प्राप्त करते हैं। जैव भूगोल, वनस्पति शास्त्र, जीव विज्ञान तथा पारिस्थितिकी विज्ञान से अत्यधिक निकटता से जुड़ा हुआ है, क्योंकि मानव विभिन्न स्थैतिक निकेत निच में निवास करता है।
एक भूगोलवेत्ता को गणित एवं कला, विशेषतः मानचित्र रेखांकन में निपुण होना चाहिए। भूगोल खगोलीय स्थितियों के अध्ययन से भी जुड़ा हुआ है, जो अक्षांश एवं देशांतर का विवरण प्रस्तुत करता है। पृथ्वी का आकार भू आभ जियोइड है, परंतु भूगोलवेत्ता का मूल उपकरण मानचित्र है, जो द्विआयामी प्रदर्शन होता है। भू आभ को द्विआयामी में परिवर्तित करने का समाधान लेखाचित्रीय या गणितीय रीति से निर्मित प्रक्षेपण द्वारा प्राप्त हो सकता है। रेखात्मक तथा परिणात्मक तकनीक में गणित, सांख्यिकी एवं अर्थमिति मतलब कि इकोनॉमेट्रिक्स में प्रवीणता की आवश्यकता होती है। मानचित्र कलात्मक कल्पना द्वारा तैयार किए जाते हैं। खाका या स्केच, मानस, मेंटल मानचित्र एवं मानचित्र कला कार्टोग्राफिक वर्क हेतु कला में निपुणता आवश्यक है। भूगोल एवं सामाजिक विज्ञान। रेखाचित्र में प्रदर्शित प्रत्येक सामाजिक विज्ञान का भूगोल की एक शाखा के शाखा से अंतर्पृष्ठ या इंटरफेस संबंध है। भूगोल और इतिहास में अंतर संबंध का विवरण पहले ही दिया जा चुका है। प्रत्येक विषय का एक दर्शन होता है जो उस विषय के लिए मूल आधार रीजन the eaters होता है। दर्शन किसी विषय को जड़ प्रदान कर उसके क्रमशः विकास प्रक्रिया में स्पष्ट ऐतिहासिक भूमिका प्रस्तुत करता है। इस प्रकार भौगोलिक चिंतन का इतिहास भूगोल की मातृ शाखा के रूप में सर्वत्र पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया गया है। सामाजिक विज्ञान के सभी विषय यथा समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, जनांकिकी, सामाजिक यथार्थता का अध्ययन करते हैं। भूगोल की सभी शाखाएँ सामाजिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, अधिवास भूगोल आदि विषयों में घनिष्ठता से जुड़े हैं, क्योंकि इनमें से प्रत्येक में स्थानिक स्पेशियल विशेषताएँ मिलती हैं। राजनीति शास्त्र का मूल उद्देश्य राज्य क्षेत्र, जनसंख्या, प्रभुसत्ता का विश्लेषण है, जबकि राजनीतिक भूगोल एक क्षेत्रीय इकाई के रूप में राज्य तथा उसकी जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन करता है। अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था की मूल विशेषताओं जैसे उत्पादन, विवरण, विनिमय एवं उपभोग का विवेचन करता है। इन विशेषताओं में से प्रत्येक का स्थानिक या स्पेशल पक्ष होता है। अतएव वहाँ आर्थिक भूगोल की भूमिका आती है, जो उत्पादन, विनिमय, वितरण तथा उपभोग के स्थानिक पक्ष का अध्ययन करता है। इसी प्रकार जनसंख्या भूगोल जनांकिकी से निकटता से जुड़ा हुआ है। उपर्युक्त विवेचन से स्पष्ट है कि भूगोल प्राकृतिक एवं सामाजिक विज्ञानों में घनिष्ठता से जुड़ा हुआ है। यह अध्ययन के विधि तंत्र एवं उपादानों का अनुसरण करता है, जो इसे अन्य विषयों से पृथक करता है। इसका अन्य विषयों से परासरणी या ऑस्मोटिक संबंध होता है, जबकि अन्य सभी विषयों का अपना निजी विषय क्षेत्र होता है। भूगोल व्यष्टिपरक सूचनाओं के व्यवहार का अवरोध नहीं करता, जैसा कि शरीर के सभी कोशिकाओं की एक झिल्ली या मेम्ब्रेन द्वारा पृथक पहचान होती है, परंतु रक्त का बहाव अवरुद्ध नहीं होता। भूगोलवेत्ता सहयोगी विषयों से प्राप्त सूचनाओं एवं आंकड़ों का प्रयोग करते हुए क्षेत्र के परिप्रेक्ष्य में उसका संश्लेषण करता है। मानचित्र भूगोलवेत्ताओं का बहुत प्रभावशाली उपकरण होता है, जिसके माध्यम से क्षेत्रीय प्रतिरूप को प्रकाश में लाने के लिए सारणीबद्ध आंकड़ा दृश्य रूप में परिवर्तित किया जाता है। भूगोल की शाखाएँ, यहाँ पे भूगोल की कुछ शाखाएँ हैं, इनको देख सकते हैं आप। पहला तो हो गया प्रादेशिक अध्ययन या क्षेत्रीय अध्ययन। इसको भी तीन भागों में डिवाइड किया गया, स्थूल प्रादेशिक अध्ययन, मध्य प्रादेशिक अध्ययन और सूक्ष्म प्रादेशिक अध्ययन। दूसरा इसका भाग है, इसका उपागम है वो प्रादेशिक विकास, तीसरा है प्रादेशिक विश्लेषण और चौथा है प्रादेशिक योजना। प्रादेशिक योजना को भी दो भागों में बांटा गया है, देश या ग्रामीण योजना और शहरी योजना। तो ये हो गए इसके उपागम भूगोल के। पुनः स्मरण हेतु आप कृपया चित्र का अध्ययन कर सकते हैं। इससे स्पष्टता प्रकट होता है कि भूगोल अध्ययन का एक अंतर शिक्षण इंटरडिसिप्लिनरी विषय है। प्रत्येक विषय का अध्ययन कुछ उपागमों के अनुसार किया जाता है। इस दृष्टि से भूगोल के अध्ययन के दो प्रमुख उपागम हैं। पहला है विषय वस्तुगत, जो कि क्रमबद्ध है, एवं दूसरा है प्रादेशिक। विषय वस्तुगत भूगोल का उपागम वही है जो सामान्य भूगोल का होता है। यह उपागम एक जर्मन भूगोलवेत्ता अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट द्वारा परिवर्तित किया गया, जबकि प्रादेशिक भूगोल का विकास हम्बोल्ट के समकालीन एक दूसरे जर्मन भूगोलवेत्ता कार्ल रिटर द्वारा दिया गया था। विषय वस्तुगत उपागम में एक तथ्य पर पूरे विश्व स्तर पर अध्ययन किया जाता है, तत्पश्चात क्षेत्रीय स्वरूप के वर्गीकृत प्रकारों की पहचान की जाती है। उदाहरणार्थ, यदि कोई प्राकृतिक वनस्पति के अध्ययन में रुचि रखता है तो सर्वप्रथम विश्व स्तर पर उसका अध्ययन किया जाएगा। फिर प्रकारात्मक वर्गीकरण, जैसे विषुवतीय रेखीय, सदाबहार वन, नरम लकड़ी वाले कोणधारी वन अथवा मानसूनी वन इत्यादि की पहचान, उनका विवेचन तथा सीमांकन करना होगा। प्रादेशिक उपागम में विश्व को विभिन्न पदानुक्रमिक स्तर के प्रदेशों में विभक्त किया जाता है और फिर एक विशेष प्रदेश में सभी भौगोलिक तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। ये प्रदेश प्राकृतिक, राजनीतिक या निर्दिष्ट, जो कि नामित प्रदेश हो सकते हैं। एक प्रदेश में तथ्यों का अध्ययन समग्रता से विविधता में एकता की खोज करते हुए किया जाता है। द्वैतवाद भूगोल की एक मुख्य विशेषता है। इसका प्रारंभ से ही विषय में प्रवर्तन हो चुका है। द्वैतवाद या द्विधा अध्ययन में महत्व दिए जाने वाले पक्ष पर निर्भर करता है। पहले विद्वान भौतिक भूगोल पर बल देते थे, परंतु बाद में स्वीकार किया गया कि मानव धरातल का समकलित भाग है, वह प्रकृति का अनिवार्य अंग है। उसने सांस्कृतिक विकास के माध्यम से भी योगदान दिया है। इस प्रकार मानवीय क्रियाओं पर बल देने के साथ मानव भूगोल का विकास हुआ।
भूगोल की यहाँ पे कुछ शाखाएँ हैं, चलिए इनको देखते हैं हम लोग। पहला तो हो गया भौतिक भूगोल, दूसरा है सिद्धांत या दर्शन शास्त्र, जिसको कि दो भागों में डिवाइड किया गया है, भौगोलिक चिंतन और मानव पारिस्थितिकी या भू एवं मानव पारस्परिक क्रिया। और तीसरा जो है विधि एवं तकनीक है, इसको जो है निम्न भागों में बांटा गया है। पहला है मानचित्र कला, दूसरा है मात्रात्मक तकनीक, तीसरा है क्षेत्रीय सर्वेक्षण विधि और चौथा है भू संरचना भू सूचना। भू सूचना को जो है तीन भागों में डिवाइड किया गया है, G I S, G P S, L I S. और जो नेक्स्ट है भूगोल की शाखा है वो मानव निर्मित है, इसको जो है निम्न भागों में बांटा गया है। अंतरापृष्ठीय भूगोल, ठीक, और यहाँ पे जो ये भौतिक भूगोल है ये भी निम्न भागों में बांटा गया है। पहला है भू आकृति विज्ञान, दूसरा है जलवायु विज्ञान, तीसरा है जल विज्ञान और चौथा है मृदा भूगोल। और जो अंतरापृष्ठ भूगोल जीव भूगोल था इसको जो है पारिस्थितिकी भूगोल, पादप भूगोल, पर्यावरण भूगोल, प्राणी भूगोल के भागों में बांटा गया है। इसके अलावा जो ये हमारा है हम्म, मानव भूगोल को जो है सामाजिक एवं सांस्कृतिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, जनसंख्या एवं बस्ती और राजनैतिक आर्थिक भूगोल में परिवर्तित किया गया है। ठीक है, ऐतिहासिक भूगोल को जो है ऐतिहासिक भूगोल है, जनसंख्या एवं बस्ती जो है वो दो भागों में डिवाइड किया गया है, ग्रामीण एवं नगरीय, ग्रामीण एवं नगरीय। ठीक है, आर्थिक भूगोल को भी निम्न भागों में बांटा गया है। पहला तो हो गया कृषि, दूसरा है औद्योगिक, तीसरा है पर्यटन, चौथा है व्यापार एवं परिवहन और चौथा है पांचवा है अवसंरचना और नेक्स्ट है सेवाएँ। ठीक है, तो ये कुछ भूगोल भूगोल की शाखाएँ हैं जिनका कि क्रमबद्ध उपागम दिया गया है। इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप कर सकते हैं। ठीक है, भूगोल की शाखाएँ विषय वस्तुगत या क्रमबद्ध उपागम के आधार। अ हो गया भौतिक भूगोल, इसको भी जो है चार भागों में बांटा गया है। पहला है भू आकृति विज्ञान, यह भू आकृतियों, उनके क्रम, विकास एवं संबंधित प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है। दूसरा है जलवायु विज्ञान, इसके अंतर्गत वायुमंडल की संरचना, मौसम एवं जलवायु के तत्व, जलवायु के प्रकार एवं जलवायु प्रदेश का अध्ययन किया जाता है। तीसरा है जल विज्ञान, इसके अंतर्गत यह धरातल के जल परिमंडल जिसमें समुद्र, नदी, झील तथा अन्य जलाशय सम्मिलित हैं तथा उनका मानव सहित विभिन्न प्रकार के जीवों एवं उनके कार्यों पर प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है मृदा भूगोल, यह मिट्टी निर्माण की प्रक्रियाओं, मिट्टी के प्रकार, उनका उत्पादकता स्तर, वितरण एवं उपयोग आदि का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। जो मानव भूगोल है वो जो है दो भागों में, नहीं, पाँच, छः भा, पाँच भागों में बांटा गया है मानव भूगोल को। पहला है सामाजिक सांस्कृतिक भूगोल। इसके अंतर्गत समाज तथा इसकी स्थानिक या प्रादेशिक गयात्मकता, डायनेमिक्स एवं समाज के योगदान से निर्मित सांस्कृतिक तत्वों का अध्ययन आता है। नेक्स्ट है जनसंख्या एवं अधिवास भूगोल। यह ग्रामीण तथा नगरीय क्षेत्रों में जनसंख्या वृद्धि, उसका वितरण, घनत्व, लिंग अनुपात, प्रवास एवं व्यावसायिक संरचना आदि का अध्ययन करता है। जबकि अधिवास भूगोल में ग्रामीण एवं नगरीय अधिवासों के वितरण प्रारूप तथा अन्य विशेषताओं का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है आर्थिक भूगोल। यह मानव की आर्थिक क्रियाओं जैसे कृषि, उद्योग, पर्यटन, व्यापार एवं परिवहन, अवस्थापना तत्व एवं सेवाओं का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट है ऐतिहासिक भूगोल। ऐतिहासिक भूगोल जो है यह उन ऐतिहासिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है जो क्षेत्र को संगठित करती हैं। प्रत्येक प्रदेश वर्तमान स्थिति में आने के पूर्व ऐतिहासिक अनुभवों से गुजरता है। भौगोलिक तत्वों में भी सामयिक परिवर्तन होते रहते हैं और इसी की व्याख्या ऐतिहासिक भूगोल का ध्येय है। नेक्स्ट है राजनीतिक भूगोल। यह क्षेत्र को राजनीतिक घटनाओं की दृष्टि से देखता है एवं सीमाओं, निकटस्थ पड़ोसी इकाइयों के मध्य भूवैन्यासिक संबंध, निर्वाचन क्षेत्र का परिसीमन एवं चुनाव परिदृश्य का विश्लेषण करता है। साथ ही जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार को समझने के लिए सैद्धांतिक रूपरेखा विकसित करता है। जो नेक्स्ट जो प्रकार है भूगोल का वो है जीव भूगोल। जीव भूगोल जो है भौतिक भूगोल एवं मानव भूगोल के अंतरापृष्ठ या इंटरफेस के फलस्वरूप जीव भूगोल का अभ्युदय हुआ है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित शाखाएं आती हैं। पहला है जीव भूगोल। इसमें पशुओं एवं उनके निवास क्षेत्र के स्थानिक स्वरूप एवं भौगोलिक विशेषताओं का अध्ययन होता है। दूसरा है वनस्पति भूगोल। यह प्राकृतिक वनस्पति का उसके निवास क्षेत्र में स्थानिक प्रारूप का अध्ययन करता है। तीसरा है पारिस्थितिकी विज्ञान। इसमें प्रजातियों मतलब कि स्पीसीज के निवास स्थिति क्षेत्र का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। जो नेक्स्ट है वो है पर्यावरण भूगोल। संपूर्ण विश्व में पर्यावरणीय प्रतिबोधन के फलस्वरूप पर्यावरणीय समस्याओं जैसे भूमि ह्रास, प्रदूषण, संरक्षण की चिंता आदि का अनुभव किया गया, जिसके अध्ययन हेतु इस शाखा का विकास हुआ। जो नेक्स्ट प्रकार है भूगोल का वो है प्रादेशिक उपागम पर आधारित भूगोल की शाखाएं। इसके अंतर्गत पहला है वृहद, मध्यम, लघु स्तरीय प्रादेशिक या क्षेत्रीय अध्ययन। दूसरा है ग्रामीण इलाका नियोजन एवं शहर एवं नगर नियोजन सहित प्रादेशिक नियोजन। तीसरा है प्रादेशिक विकास। चौथा है प्रादेशिक विवेचना या विश्लेषण। दो ऐसे पक्ष हैं जो सभी विषयों के लिए उभयनिष्ठ या सर्वनिष्ठ होते हैं। ये है, पहला है दर्शन। दर्शन को जो है दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है भौगोलिक चिंतन, दूसरा है भूमि एवं मानव अंतर प्रक्रिया या मानव पारिस्थितिकी। जो दूसरा है विधि तंत्र एवं तकनीक, इसको जो है चार भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है सामान्य एवं संगणक आधारित मानचित्र, दूसरा है परिमाणात्मक तकनीक या सांख्यिकी तकनीक, तीसरा है क्षेत्र सर्वेक्षण विधियां और चौथा है भू सूचना विज्ञान तकनीक या जियो इंफॉर्मेटिक्स जैसे दूर संवेदन तकनीक, भौगोलिक सूचना तंत्र जीआईएस, वैश्विक स्थिति तंत्र जीपीएस। उपर्युक्त वर्गीकरण भूगोल की शाखाओं की एक विस्तृत रूपरेखा प्रस्तुत करता है। भूगोल पाठ्यक्रम सामान्यतः इसी के ढांचे में बनाया एवं पढ़ाया जाता है, परंतु यह रूपरेखा एक दृष्टि से स्थैतिक है, क्योंकि किसी भी विषय की यह बाध्यता है कि वह नई सोच, नई समस्या, नए विधि तंत्र एवं नई तकनीक के साथ अग्रसर होता रहे। उदाहरणार्थ, जो पहले हस्तनिर्मित मानचित्र तकनीक थी, अब संगणक निर्मित मानचित्र में परिवर्तित हो गई है। तकनीक ने विद्वानों को बृहद मात्रा में आंकड़ों के प्रबंधन की क्षमता प्रदान कर दी है। इंटरनेट व्यापक सूचनाएँ देता है। इस प्रकार विश्लेषण क्षमता में अपार वृद्धि हुई। भौगोलिक सूचना तंत्र जीआईएस ने ज्ञान के नए परिदृश्य को खोला है। वैश्विक स्थिति तंत्र जीपीएस बिल्कुल सही स्थिति ज्ञात करने के लिए सुविधाजनक उपकरण हो गया है। तकनीकी ने गंभीर सैद्धांतिक ज्ञान के साथ संश्लेषण करने की क्षमता को बढ़ा दिया है। आप इन तकनीकों के कुछ प्राथमिक पक्षों के विषय में अपनी पुस्तक भूगोल में प्रयोगात्मक कार्य भाग एक में जान सकेंगे इसको। आप अपनी कुशलता में सुधार करते रहेंगे और उनके उपयोग के विषय का ज्ञान प्राप्त करेंगे। भौतिक भूगोल एवं इसका महत्व। पुस्तक का शीर्षक और विषय वस्तु इसके विषय क्षेत्र को प्रतिबिंबित करती है। यहाँ भूगोल की इस शाखा के महत्व को बताना युक्ति संगत होगा। भौतिक भूगोल में भूमंडल जैसे कि भू आकृतियाँ, प्रवाह, उच्चावच, वायुमंडल, इसकी बनावट, संरचना, तत्व एवं मौसम तथा जलवायु, तापक्रम, वायुदाब, वायु, वर्षा, जलवायु के प्रकार इत्यादि, जलमंडल, समुद्र, सागर, झीलें तथा जल परिमंडल से संबंधित तत्व, जैवमंडल में जीव के स्वरूप, मानव तथा बृहद जीव एवं उसके पोषक प्रक्रम जैसे खाद्य श्रृंखला, पारिस्थितिकी प्राचलन मतलब कि इकोलॉजिकल पैरामीटर्स एवं पारिस्थितिकी संतुलन का अध्ययन सम्मिलित होता है। मिट्टियाँ मृदा निर्माण प्रक्रिया के माध्यम से निर्मित होती हैं तथा वे मूल चट्टान, जलवायु, जैविक प्रक्रिया एवं कालावधि पर निर्भर करती है। कालावधि मिट्टियों को परिपक्वता प्रदान करती है तथा मृदा पार्श्विका प्रोफाइल के विकास में सहायक होती है। मानव के लिए प्रत्येक तत्व महत्वपूर्ण है। भू आकृतियाँ आधारित प्रस्तुत करती हैं जिस पर मानव क्रियाएँ संपन्न होती हैं। मैदानों का प्रयोग कृषि कार्य के लिए किया जाता है, जबकि पठारों पर वन एवं खनिज संपदा विकसित की जाती है। पर्वत, चारागाहों, वनों, पर्यटक स्थलों के आधार तथा निम्न क्षेत्रों को जल प्रदान करने वाली नदियों के स्रोत होते हैं। जलवायु हमारे घरों के प्रकार, वस्त्र, भोजन को प्रभावित करती है। जलवायु का वनस्पति, सस्य प्रतिरूप, पशुपालन एवं कुछ उद्योगों आदि पर गंभीर प्रभाव पड़ता है। मानव ने ऐसी तकनीक विकसित की है जो सीमित क्षेत्र में जलवायु को अपरिवर्तित या मॉडिफाई कर देती है, जैसे वातानुकूलन, एयर कंडीशनर, वायु शीतक इत्यादि। तापमान तथा वर्षा वनों के घनत्व एवं घास प्रदेशों की गुणवत्ता सुनिश्चित करते हैं। भारत में मानसूनी वर्षा कृषि आवर्तन प्रणाली को गति प्रदान करती है। वर्षा भूमिगत जल धारक प्रस्तर या एक्वीफायर को पुनरावर्तन पुनरावेशित या रिचार्ज कर कृषि एवं घरेलू कार्यों के लिए जल की उपलब्धता संभव बनाती है। हम संसाधनों के भंडार समुद्र का अध्ययन करते हैं। वह मछली एवं अन्य समुद्री भोजन के अतिरिक्त खनिजों की दृष्टि से भी संपन्न है। भारत ने समुद्री तल से मैग्नीज पिंड या नोड्यूल्स एकत्रित करने की तकनीक विकसित कर ली है। मृदा एक नवीकरणीय या पुनः स्थापनीय संसाधन है जो अनेक आर्थिक क्रियाओं जैसे कृषि को प्रभावित करती है। मिट्टी की उर्वरता प्रकृति से निर्धारित तथा संस्कृति से प्रेरित होती है। मृदा पौधों, पशुओं एवं सूक्ष्म जीवों के धारक जीवमंडल के लिए आधार प्रदान करती है। भौतिक भूगोल प्राकृतिक संसाधनों के मूल्यांकन एवं प्रबंधन से संबंधित विषय के रूप में विकसित हो रहा है। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु भौतिक पर्यावरण एवं मानव के मध्य संबंधों को समझना आवश्यक है। भौतिक पर्यावरण संसाधन प्रदान करता है एवं मानव इन संसाधनों का उपयोग करते हुए अपना आर्थिक एवं सांस्कृतिक विकास सुनिश्चित करता है। तकनीकी की सहायता से संसाधनों के बढ़ते उपयोग ने विश्व में पारिस्थितिकी असंतुलन उत्पन्न कर दिया है। अतएव सतत विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भौतिकी वातावरण का ज्ञान नितांत आवश्यक है, जो भौतिक भूगोल के महत्व को रेखांकित करता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर करिए और जिन्हें भी इसकी ज़रूरत हो, जिनको नीड हो, उन्हें आप शेयर करिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा ताकि इस तरह के वीडियो मैं जब भी बनाऊँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। कुछ व्यस्तता है जिसके कारण थोड़ी लेट हो रही है, वरना अभी मैं सारा कंप्लीट कर देती। खैर, कोशिश करूँगी जल्दी से जल्दी बना सकूँ, ठीक है। Thanks for watching, bye bye.